हेलो एंड बेलकम दोस्त मैं हूँ नभीन कुमार और आप देख रहे हैं वाइफाई दोस्त चैनल जो की पोको के तरफ से जो की कुछ दिनों पहले लांच हुआ पोको एक्स टू जो की मार्केट में बहुत धूम मचा दिया जो की लोगों को बहुत पसंद आया अब पोको के अगले आगामी फोनों का इंतिजार करते हुए गरहां एक और लिक में पता चला है कि जल्द अब पोको M2 प्रो लॉंच हुने वाला जी है एक टीचर्स में भी जारी किया गिया है हट ट्वेटर हेंडल टिप्सट में भी इसका एक लिखा हुआ आया था जो की आपको पोको M2 प्रो के बारे में कुछ लीक एस्पिफिकेशन निकल कर आ रहा है अभी मैं आपको बताऊंगा पोको M2 के बारे में लीक एस्पिफिकेशन जो की पोको M2 प्रो जो की बेहदी बेहतरिन फोन होने वाला है जो की अब देखना ए रहता है कि इसका क्या क्या एस्पिफिकेशन आता है और एक कितने प्राइज में लॉंच होता है तो हमारे पास कुछ लीक एस्पिफिकेशन है जिसके कारण से आप भी अंदाजा लगा सकते हैं कि इस रेंज में यह फोन बेहदी बेहतर होगा तो अगर आप लोगों को पोको M2 प्रो खरिदना है तो आप लोग इंतिजार कर सकते हैं तो इसके लिए आपको पूरा वीडियो को पूरा देखना होगा चैनल पर पहली बार आये हैं विजिट किये हैं तो आप सस्क्राइब करकर बेल नोलिफिकेशन दबा दिजेगा और आप हमें इस्टाग्राप पर फोलो कर सकते हैं लिंक वीडियो के नीचे मिल रगा आप वहाँ पर जाइए हमें फोलो क किजिए तो चलिए वीडियो को शुरू कर देते हैं तो यहां पर सिंपली में पोको M2 प्रो के बारे में बात करूं तो परेदे डिस्पले से शुरू करते हैं आपको डिस्पले दिया जा रहा है 6.67 इंच का फुल HD पलस आपको इसमें IPS डिस्पले देखने को मिलेगा ना क की एमूलेड जी हैं आपको IPS डिस्पले इसमें आपको दिया जा रहा है जो कि बेहली अच्छा डिस्पले है और अगर मैं दूसरा बात करूं इस केमरा सेटप की जो की मोवाईल लेने का मेद मंकसद होता है केमरा जी हां तो केमरा की बात करूं अतमें आपको रियर केमरा दिए जाएगा क्वाइड सेटप केमरा के साथ आता है जी हैं चार केमरा तो पहला कैमरा की बात कर लो तो फुटी ऐट्य मेगा फिक्सल का ठैयम्डी अन्सर आपको दिया जा रहा है और यहां चारा Mam safeguard कि यहां आपको दिया जा रहा है और सेलफी की बात करनों जी है जो अहम इस्सा होता है फोन का सेलफी केमरा तो सेलफी केमरा में आपको सिस्टी नेगा फिक्सल का आपको वन सेल्फी केमरा जो कि आपको होल पंच डिजाइन के साथ देखने को मिलेगा जो कि यह बहुत ही अच्छा बात है क्योंकि अब वाटर रॉप नौच देख देखके मैं भी बोर्ड हो चुका हूँ जो कि अब होल पंच डिजाइन ही देखने में ब अहम इससा होता है इस फोन का सब्रोसे तो में सब्रोसेशर की बात को दिश्याद आप ku okesड़ेंट स्नयप ड्रेगा लिए संबा स्वंड्येट कीसी के आगे में तो और इसकी मैं आता है निकल के बैटरीक छम्ता की जो कि आपको भी लखना होना चाहिए कि भाई मेरा बैटरीक कुछ ज्यादा लंबा चलना चाहिए तो बैटरीक छम्ता की बात को इसमें आपको दिया जारा जो कि यहाँ बेहाद ही अच्छा बात है जो कि बैटरी की बात कुरूंगे यह बैटरी बहुत ही जवर्दस्त क्वालिटी मिल रहा है आपको अब इसका आता है बैडियंट की बात तो बैडियंट आपको दो मिलेगा देखने के लिए एक पहला बैडियंट 4GB RAM और 64GB का स्टो है 6GB RAM और 128GB का स्टोरेज जिसका पराइज आपको बहुत ही कम पढ़ने वाला है कोई भी ज्यादा पराइज नहीं पढ़ने वाला है 15,999 रुपी जी हैं पहले का पढ़ेगा आपको चार चौंसत का 14,000 रुपे और दूसरे का पढ़ेगा आपको 6,128 का आपको पढ़ेगा 16,000 रुपे जो की यहां रेंज में इतना सारा कुछ और प्रोसेसर 720G आपको बहुत ही अच्छा है अब देखने वाली बात यह है कि एफोन इंडिया में कब तक लॉंच होता है कब तक इसका लॉंच डेट निकल कर आता है अभी कोई भी ऑफिसियल लॉंच डेट निकल कर नहीं आ रहा है अफिसियल लॉंच डेट डेट निकल के आता है हमारे चैनल पर आपको सबसे पहले देखने को मिल जाएगा तो अब यही देखना बाकी रातत इंडिया में कब तक लॉंच होता है अगर आपको वीडियो पसंद आया होगा तो इस वीडियो को लाइक और M2 प्रो जी हां पोको M2 प्रो के बारे में और भी कोई भी जानकारी निकल कर आती है तो आपको इस चैनल पर मिल जाएगा तो आज के लिए बस इतना ही फिर मिंते इसी तकाचे वीडियो पर जैहीं वंदे मात्रां